बिग बॉस के कंटेस्टेंट का काफी असर जनता पर होता है लेकिन इतना असर जनता पर होगा ये किसी ने नहीं सोचा था जी हाँ इस वक्त चलिए आपको बताते हैं कि Big Boss के कंटेस्टेंट और मराथी के विनर रह चुके शिव ठाकरे का जनता किस तरहीके से सपोर्ट कर रही है और उनके सपोर्ट के चलते भई लोग सड़कों पर उतराएं हैं आखिर क्या हो रहा है Well Hello Guys and Welcome to FIFA Fools मैं हूँ जोती नहाख जैसा मैंने कहा कि Big Boss का असर जनता पर पिछले दो से तीन से चार सालों में I think Season 11 के बाद से जादा हुआ है ये क्योंकि शिल्पा वर्सेस विकास जब हुआ तो वो नेशन उस बारे में पूरा बात कर रहा था फिर धीरे धीरे ये उनों स्रीसांत और दिपिका वाला केस हुआ फिर उसके बाद सीजन 13 का तो रेकॉर्ड है अब तक की लिटरली मॉल्स में किस तरी किसे वाट लग गए थी लोगों की इनों इतने सारे लोग एक साथ मौजूद थे मॉल्स में आपको यादोगा आसिम वोसे सिधात जब था so it was another level और अब जो है जनता इतनी involved होने लग गई है बिग बॉस के कंटेस्टंस में कि वो उन्हें almost अपना खुद का मानती है अपने घर का मानती है और ऐसे में कंटेस्टंस घर के अंदर कुछ भी करते हैं या उन्हें अगर कुछ वो अच्छा नहीं support मिल रहा है जी हाँ बिग बॉस की घर के अंदर शिव जो है उनकी जिस तरीके से entry हुई है एक पूरा वो महराश्रन मुलगे वाला जो अफतार था उनका वो fans को बड़ा interesting लगा लेकिन अब घर के अंदर उनके game को देखकर भी जनता बहुत ही जादा excited फील कर रही है और चलिए आपको पहले मैं एक visual दिखाती हूँ ये शिव का पुतला उपर लगा हुआ है आपने किस शिदत से लोग ना सिर्फ रोड्स पर सड़को ये देखे मतलब तादाद देखो यार आप मतलब हदी हो गई ये देखे इतने सारे लोग वो लास्ट तक जहां तक नजर जा रही है वहां तक लोग ही लोग है और सभी बाइक पर शिद के पोस्टर लेकर अपने साथ नारा लगा रहे हैं आपला मराथी मानुस शिद ठाकरे ही ये शोग जीते का शिद ठाकरे ही विनर बनेगा वेल देफिनेटली फैन्स का क्रेज अन्नादर लेवल है शिद ठाकरे को लेकर शिद घर के अंदर जो स्टैंड ले रहे हैं सबको पसंद आ रहा है तो क्या कहेंगे आप इस बात पर बताईएगा